अक्सर देखा जाता है कि लोगों में इस बात की काफी उत्सुप तपाई गई है कि उनकी जोड़ी किसके साथ जमेगी जोतिश शास्त्र की मदद से वे राशी अनुसार इस बात की तुलना करते रहते हैं कि उनकी राशी की किसके साथ बनेगी वहीं जोतिश शास्त के मुताबिक एक राशी की जोडिया यानी एक ही राशी के दो लोगों के बीच रिष्टा नहीं जोड़ा जा सकता है हाला कि जब एक राशी के लोग रिष्टा बनाते हैं तो इसके मिले जुले परणाम हो मिल सकते हैं लेकिन ये सभी राशियों के लिए नहीं है सभी राशियों के अपने सुभाव का प्रभाव एक दूसरे पर पड़ता है ऐसे में लोग बड़े असमंजस में रहते हैं कि एक ही राशी के लोगों के बीच रिष्टा बनेगा तो वो कैसा रहेगा लेकिन आज हम आपको बताने डा रहे हैं कि एक राशी की जौडिया शादी करे तो सभल होती है या नहीं आईए जानते है कि एक ही राशी के दो लोगों के बीच रिष्टा बनता है तो क्या होता है एक, मेश राशी ऐसी जोड़ी जिसमें दोनों व्यक्ति मेश राशी के हो तो इस जोड़ी का भविश्य ज्यादा लंबा नहीं रहता है जोतेश के अनसार ये जोड़ी एक जलते वेजवाल आमुखी कीत है उती है जो कभी भी फट सकता है दो व्रिशब राशी व्रिशब राशी की जोड़ी को सफल जोड़ी मान सकते हैं जब स्त्री पुरुष दोनों ही व्रिशब राशी के हैं तो इनकी जोड़ी एक पर फेक्ट जोड़ी मानी जाती है क्यूंकि यहां लोग बहुती नर्म दिल के होते हैं और इनका रिष्टा जन्म जन्मानतर तक चलता है 3. मिथुन राशी जो जातक मिथुन राशी के होते हैं तो इन लोगों की जोड़ी सफल होगी या सफल इसका अंदाजा नहीं लगा सकते क्यूंकि यहां लोग दोहरे चरित्र वाले होते हैं ऐसे में जब इनकी जोड़ी बना दी जाती है तो इस रिष्टे की सफलता की कोई गारंटी नहीं होती है करक राशी करक राशी के जातकों की जोड़ी कई मायने में सफल मानी जा सकती है क्यूंकि यहां लोग बहुत ही संवेदनशील होते हैं, अपने जीवन साथी का बहुत ध्यान रखते हैं, एक दूसरे को समय देते हैं, यही उनके रिष्टे में परिशानी का सबब भी बनता है, इसलिए इन लोगों को थोड़ा ध्यान देने की जरूरत है. पांच, सिंग राशी, जब दोनों पार्टरनर की राशी सिंग होती है तो यह रिष्टा एक टाइम बंब की तरह माना जाता है, जिसमें कभी भी विस्पोर्ट हो सकता है, सिंग राशी वालों में भरपूर क्रोध, अंकार और खुद से प्यार करना इनके रिष्टे को बिग प्यार को लेकर इनकी आपसी समझ हिनके रिष्टे को काफी आगे ले जाती है, साथ, तुला राशी, जब दोनों पार्टरनर की राशी तुला हो तो ऐसे रिष्टे को भी पर्पेक कहा जा सकता है, लेकिन दोनों पार्टरनर को अपने साथी के अब गुनों को अपना कर उ उन्हें स्वीकार कर ले तो ये लोग समाज में एक मिशेल बना सकते हैं आठ रिश्चिक राशी जब दोनों पार्टरनर की राशी रिश्चिक हो तो इन लोगों के बीच भरपूरा करशन और गहरा खिचाव होता है वैसे तो ये जोड़ी तब तक सफल ही साबित होती है जब तक कोई धुखे बाजी नहीं करे नौल धनू राशी जब दोनों पार्टरनर की राशी धनू हो तब ये लोग आपस में एक बेहतरीन रिश्चा कायम रखते हैं इन लोगों की जोड़ी खुश मिजाज कही जाती है लेकिन जब इन में से कोई एक अपना वादा नहीं रिश्टे को मजबूत बनाता है लेकिन कभी कभी इनकी बिच्व स्वई इच्छा को लेकर खटपड भी हो सकती है ग्यारा कुम्भ राशी जब दोनों पार्टरनर की राशी कुम्भ हो तब इनका रिश्टा तब तक ठीक ठाक चलता है जब तक इनका मूड अच्छा रहता है क्योंकि कुम्भ राशी वाले स्वभाव से काफी मूडिय होते है इनको इस बात को लेकर अपने रिश्टे में सावधानी रखने की जरूरत है 12. मीन राशी जब दोनों पार्टरनर की राशी मीन हो तब इनका रिश्टा काफी सुहाना माना जाता है क्योंकि ये लोग अ जिन्दगी भर एक दूसरे का साथ निभाते हैं